नमस्कार, स्वागत है आपका Pradesh Tak में। मैं हूं आपके साथ रीना। भारत की सभ्यता का आकार लगातार बढ़ता जा रहा है। हाल ही की बात करें तो देश की अर्थव्यवस्था दुनिया में पांचवें नंबर पर है और जल्द ही ये तीसरे स्थान पर पहुंच सकती है। तेजी से हो रहे डिजिटलीकरण और बढ़ते मध्यम वर्ग से भारत के विकास को गति मिलने की उम्मीद है, जिससे 2030 तक इसकी अर्थव्यवस्था तीसरे स्थान पर आ सकती है, जिसका सीधा मतलब है कि भारत जर्मनी और जापान को पछाड़कर तीसरे स्थान पर काबिज हो जाएगा। ये सिर्फ अमेरिका और चीन से पीछे रह जाएगी। एक रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय अर्थव्यवस्था दोगुनी से भी अधिक बढ़ जाएगी और इसका आकार 7.3 ट्रिलियन डॉलर हो जाएगा। यह 2022 में 3.5 ट्रिलियन डॉलर का ही था। पूरी दुनिया में मंदी और कोरोना महामारी के बावजूद भारत की अर्थव्यवस्था बढ़त पर है और ये बेहद सकारात्मक बात है। इसका कारण तेजी से बढ़ता मध्यम वर्ग है, जो उपभोक्ता खर्च को बढ़ाने में मदद कर रहा है। वहीं भारत का तेजी से हो रहा डिजिटलीकरण भी भारतीय अर्थव्यवस्था को तेज बना रहा है। इस डिजिटल क्रांति से ई कॉमर्स के विकास में तेजी आई है और अगले दशक तक तो रिटेल कंज्यूमर मार्केट का पूरा नजारा ही बदल जाएगा। रिपोर्ट्स की माने तो भारतीय अर्थव्यवस्था 2026 में जर्मनी से और उसके अगले साल यानी 2027 में जापान से ज्यादा हो जाएगी। इसके 2028 में 6 ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच जाने की संभावना है, जो अभी के दोगुने से अधिक होगा। भारत ने वित्त साल 2024 की पहली तिमाही में 7.8% की बढ़त दर्ज की है। वहीं अनुमान है कि भारत चालू वित्त साल में 6.6% की वृद्धि दर्ज करेगा, जो कि उम्मीद से कम भले हो, लेकिन वैश्विक परिदृश्य को देखते हुए बहुत ज्यादा है। साथ ही भारतीय अर्थव्यवस्था में अगले तीन वित्तीय सालों में 6.3% की औसत वृद्धि होने का अनुमान है। बीते सालों की बात करें तो भारत एक प्रमुख आर्थिक ताकत बनकर उभरा है। पूरी दुनिया में चल रहे डिजिटल बदलाव के दौर में भी देश काफी आगे है और दुनिया भी भारत के डिजिटलीकरण को देखकर हैरान है। डिजिटल इकोनॉमी का योगदान बढ़कर 20% पर पहुंचने की बहुत जल्द उम्मीद है। आपको बता दें, डिजिटल इकोनॉमी इन दिनों नॉर्मल इकोनॉमी के मुकाबले कई गुना ज्यादा रफ्तार से तरक्की कर रही है। भारत को 2027 तक 5 ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था बनाने का लक्ष्य सरकार ने रखा है। साथ ही भारत को 2026 तक दुनिया की ट्रिलियन डॉलर डिजिटल इकोनॉमी में से एक बनाने का भी लक्ष्य सरकार अपने ध्यान में रखकर चल रही है। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। जल्द फिर मिलेंगे कुछ और खबरों के साथ।
देश दुनिया और अपने आसपास की ताजा तरीन वीडियो को देखने के लिए Pradesh Tak को लाइक करें, फॉलो करें और YouTube पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। साथ ही ऐसी ताजा अपडेट के लिए PRADESHTAK.COM पर विजिट करें।